टैग के एक नई स्मार्ट वाच Amazon के सपोर्ट पेज़ पर लिस्ट हो चुकी है टैग वर्प कनेक्ट मैक्स वैसे इस वाले स्मार्ट वाच में आपको Bluetooth कॉल के फंक्सिनल्टी मिल जाती है और प्रैसिंग काफी कम रखे गई है तो आके सब कुछ बताने वालों हूँ आपको इस वाले स्मार्ट वाच के बारे में यह स्मार्ट वाच उन लोगों के लिए हो सकती है जो पहली बार स्मार्ट वाच अपनी ये बाय करना चाहते हैं जिनका का budget कम है और Bluetooth को की देख सकते हैं वीडो पूरा देखे हैं आपको सब कुछ पता चले कि इसके इसके सपैसिफिक देखने को मिल जागा अभी तक जितनी फोटोस हो कर रही है उसके अकॉर्डिंग लग रहा है कि इसमें आपको जो है मेटल बिल्ड फ्रेम मिलेगा स्क्वार फ्रेम होने वाला राइट हैंड साइड में एक फिसकल की निल जाती है 22 mm का आपको इसमें सिलिकॉन का स्ट्रेप देखने को मिल जागा जो चेंजेबल है आप थार्ड पार्टी स्ट्रेप भी आप लगा पा हुए तो डिजैन वरा का आपको बेसिक सा मिला लेकिन दिखने में अच्छी ये स्मार्ट वाच लग रही है इसके लावा आपको 1.8 इंच की इसमें लार्ज कलरफिल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है बड़ी डिस्प्ले है और 550 ही ब्राइटनेस भी मिल जाती है तो आउटडोर आपको 20 बिटी का इशू फेस करने को नहीं मिलेगा काफी ब्राइट डिस्प्ले होने वाली है बहुत सारे वाच फेस आपको क्लाउड बेस देखने को मिलेगी और कस्टम वाच फेस भी आप इसमें यूज कर पोगे टेच रिस्पॉंस काफी सही होने वाला है तो ओवर आपको बड़ी डिस्प्ले मिल लेए ब्राइट डिस्प्ले मिल लेए कोई मेसेज हो कर आता है तो इसको डिस्प्ले साइट से भी आपको कोई कमी इसमें देखने को नहीं मिलेगी इसके अलावा आपको इसमें ब्लूटूथ कॉल की functionality मिल जाती है, तो built-in microphone और speaker है, जिसके मिन से आप Bluetooth calls कर सकते हो, इसमें आप कुछ 10 contacts को save भी कर सकते हो, इसमें SOS है, तो emergency case में आपके जो भी SOS number आप save कियर होगे, उन पे आप directly एक click में call अगरा कर पाऊगे, तो ये छोटे-छोटे features बहुत सारे आपको calling के अंदर देखने को मिलेंगे, इसके अलावा इसमें आपको voice assistant का भी support मिलता है, लेकिन business में voice assistant नहीं है, आपके phone के voice assistant को tigger करेगी, अगर आप Android phone के साथ यूज़ करोगे, तो Google assistant, और अगर आप iPhone के साथ यूज़ करोगे, तो सिरी वहाँ पर just tigger कर देगी smart watch, fitness के सारे features मिल जाते हैं, जिसे heart rate monitoring SPO2, sleep tracking, female health tracking, calorie बन, step count, जितने इस आपको basic features होते हैं, fitness features वाले, वो सारे आपको स्वले smart watch में देखने को मिल जाएंगे, वैसे आपको कितने workouts मिलेंगे, company ने officially भी तक इसके बारे में बताया नहीं है, numbers exactly नहीं पता, 100 होंगे, 60 होंगे, 120 होगा, मुझे जितना लग रहा है कि 100 sports mode के आसपास आपको इसमें built-in देखने को मिल सकता है, built-in GPS नहीं है, जो भी workouts आप करोगे, उसके detailing काफी अच्छी आपको देखने को मिलेगे, इसके लावा आपको इसमें IP67 की rating देखने को मिल सकती है, मतलब कि आप इसको पानी में भिगा नहीं सकते हो, थोड़ा बूद करती है, तो company ऐसा claim कर रही कि अगर आप इसको 10 मिनिट चार्ज करोगे, आपको 12 गंटे का battery backup मिल जागा, बिल्कुल normal use में, तो fast charging कहीं ने कहीं benefit कुछ लोगों के लिए कर सकती है, आपके पास time नहीं 10 मिनिट चार्ज करेंगे, बिल्कुल lightly use करेंगे, तो 12 गंटे का आपको smart watch इंडिया में बहुत जल्दी launch होने वाली है, बात करें कि प्राइस के और कभी यह launch हो रही है, तो इसकी introductory price होने वाली है 2399 याने के 2400 रुपए, और normal इसकी जो price होगी वो 2999 हो सकती है, बात करें कि कभी यह launch हो रही है, Amazon की sell आने वाली है, Great Freedom Festival, यह 5 अगस्त लेके 10 अगस तक चलेगी, तो यह 5 अगस्त को यह smart watch launch हो सकती है, तो अगर आपका budget 2400 या 2500 के आस पास है, आपको Bluetooth call वाली smart watch यह बड़ी display चाहिए, मैं आपको बोल सकता हूँ कि आप tag, verb, connect max को देख सकते हैं, बाकि आप लोगों का क्या opinion है इस वाली smart watch को लेके, दीचे comment करके बताइए, अगर यह video आपको helpful लगी हो, तो like करिए, और इसी तरह की और videos को देखने के लिए, subscribe करिए क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की videos लेके आता रहता हूँ, फिलहाल के लिए इस video में इतना ही मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले video में